नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। कल मैंने वीडियो इसलिए अपलोड नहीं करी थी बिकॉज मुझे फीवर आ गया था एंड अब मैं थोड़ा ठीक हूँ, सो मैं वीडियो अपलोड आप लोगों के सामने अपलोड कर रहा हूँ। सबसे पहले स्टॉक की बात कर लेते हैं कि कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड करना है एंड निफ्टी पर, निफ्टी के अंदर भी और बैंक निफ्टी के अंदर भी हम लोगों ने थोड़ा बहुत प्रॉफिट अर्न करा एंड जो कल हम लोगों ने स्टॉक्स ले रखे थे उस पर भी आज हमें अच्छा प्रॉफिट हुआ। देखिए गाइस, मैं एक ही बात आप लोगों को बोलना चाहता हूँ जो मैं प्रॉबेबली बहुत टाइम से बोल रहा हूँ एंड जो मैंने एक ये स्टॉक मार्केट क्रैश स्कैम वाली वीडियो भी डाली थी उस पर भी मैंने आप लोगों को बहुत बार एक बात बोली थी, कंसिस्टेंट अगर आपको मार्केट में अर्न करना है तो सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा, ठीक है। टेक्निकल एनालिसिस ही एक ऐसा ज़रिया है जिसके थ्रू आप मार्केट में अर्न कर सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा कि फंडामेंटल एनालिसिस के थ्रू आप कुछ नहीं कर सकते, कर सकते हो, बट वो वॉरेन बफेट जैसे लोगों के लिए है जो 10 साल 5 साल वेट कर सकते हैं। अगर आपको 10 साल 5 साल वेट करना है तो आप सीधा एस आई पी पे जाइए, ठीक है। एक छोटी सी बात बोलना चाहूँगा, अगर आप इन्फ्लेशन रेट चेक करेंगे वो भी 7.5% के आसपास का है। बैंक पे अगर आप एफडी करवाते हैं तो वो भी आपको मैक्स टू मैक्स 7% दे देती है, ठीक है। इवेंचुअली आपको अपनी जेब से ही पैसा देना पड़ रहा है अगर आप एफडी भी करवा रहे हैं। तो मैं आप लोगों को कहूँगा मार्केट को एक आप अदर सोर्स ऑफ इनकम बनाइए, पर सीखने के बाद बनाइए, समझ रहे हैं आप। तो सीखना पहले है तब ट्रेड करना है। कोई भी अगर आप बिजनेस स्टार्ट करते हो तो आप किसी के भरोसे एक साल कर लोगे, 1.5 साल कर लोगे, बट इवेंचुअली आपको खुद ही फिर कंटिन्यू करना पड़ता है, ठीक है। तो पहले किसी को टीचर बनाइए, फिर उसके टीचर बनिए, फिर किसी को पढ़ाइए, फिर वो आपका टीचर बने। इसी तरीके से हम लोग बच्चों को पढ़ा पाएंगे। अगर हम ये सोचें कि हम टीचर हैं, मैं सिर्फ उसको उतना ही ज्ञान दूंगा कि वो मेरा टीचर ना बन पाए, तो ये बेवकूफ़ी वाली बात होती है। तो वो एक्चुअल में पैसा कमाना चाह रहा है, वो पढ़ाना नहीं चाह रहा। तो मैं यही कहूँगा, पढ़िए उसके बाद कमाइए, ठीक है। तो यहाँ पर हर पॉइंट को समझना, उसके बाद ही आपको अपनी एनालिसिस करनी है एंड आपको ट्रेड लेना है, ठीक है। या अब देखिएगा, ये पर्टिकुलर स्टॉक है रेडिको खेतान, ठीक है। ये पर्टिकुलर स्टॉक एक अपर राइजिंग चैनल के अंदर काम कर रहा है, ठीक है। एक वेज पैटर्न बना रहा है एंड इवेंचुअली इसका एक ब्रेकआउट आया था, उसके बाद दोबारा नीचे आया एंड एग्जैक्ट उसी लेवल से ये रिकवर भी कर रहा है, ठीक है। अपने बॉटम से रिकवर कर रहा है, एक रिवर्सल टाइप ऑफ इसने पैटर्न बनाया है, अपने ट्रेंड लाइन से एक रिवर्स कर रहा है। सो येस, प्रोबेबली अगर अभी ये ट्रेड कर रहा है 464 पे, तो 465.5 के ऊपर इस पर एक अच्छी बाइंग आ सकती है, जो कि इसे 470 तक लेकर जा सकती है, जो इसका अपर राइजिंग ट्रेंड लाइन है, एंड उसके ऊपर भी ब्रेकआउट दे सकती है। अब सुनिएगा, कि रीज़न क्या है बाय करने का, क्योंकि एक बार फॉल्स ब्रेकआउट आया तो चांसेस आर हाई थे कि नीचे वाली ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक कर सकता था and it can make higher lower lows and lower highs. ठीक है, स्टॉक की साइकोलॉजी को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट इसने ऐसा नहीं करा, अपने प्रीवियस लो को रिस्पेक्ट करा एंड दोबारा ऊपर जा रहा है। ठीक है, तो हमें इसको भी रिस्पेक्ट देना है। अगर ये इस अभी तक अपने पैटर्न को फॉलो कर रहा है, which pattern, higher highs higher lows को, तो हम भी उसे रिस्पेक्ट देंगे एंड ट्रेड करेंगे। हमारा इन ट्रेडों में एक ही बार स्टॉप लॉस हिट होता है, वो जब एक रिवर्सल आता है, जब हायर हाई का ट्रेंड का कंटिन्यूएशन जो है वो रिवर्सल में चेंज होता है, उसी दिन हमारा लॉस होगा, वरना हमारा एक भी दिन लॉस नहीं हो सकता। ठीक है, मैं आप लोगों को हमेशा कह रहा हूं, आपको निफ्टी बैंक निफ्टी को लोअर लेवल्स पे उठाना है, उठाना है। अगर ये चीज़ आपके माइंड में थी और अगर आप लोगों ने एनालिसिस कर रखी थी तो आपको मार्केट पे बहुत फ़ायदा होता। जो हमारा क्लाइंट्स का ग्रुप है जिन्हें मैं पढ़ा रहा हूँ, वो लोग डेली मुझे एनालिसिस भेजते हैं। आज भी उन लोगों ने कुछ प्रॉफिट अर्न करा, मैंने उन्हें एक बार भी नहीं पढ़ा बताया कि क्या ट्रेड करना है, किस तरीके से करना है। मैंने सिर्फ एक बार समझाया तीन दिन पहले, उसके बेसिस पे वो लोग कंसिस्टेंटली एनालिसिस अपनी खुद की कर रहे हैं एंड अर्न कर रहे हैं। इसे कहते हैं डिपेंडेंट नहीं बनना, इंडिपेंडेंट होना। ठीक है, आप तभी कंसिस्टेंट कर पाओगे। तो इसका ब्रेकआउट दे सकता है, चांसेस आ रहा है चार से पाँच रुपए कल इंट्राडे में भी दे सकता है, इवेंचुअली शायद कल के कल ब्रेकआउट भी दे दे। बट फर्स्ट आपको सिनेरियो देखना है कि मार्केट का सेंटीमेंट कहाँ पर है। निफ्टी बैंक निफ्टी दिखाऊंगा तो अभी रेजिस्टेंस ही उसे फेस करने को मिल रहा है। अगर वो रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो चांसेस आ रहा है जो हमारे बाय के स्टॉक्स हैं वो बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। Okay, next stock is PEL, या नेक्स्ट स्टॉक इज PEL, ठीक है, पिरामल एंटरप्राइजेस। एंड इस पर्टिकुलर पे भी आप देख सकते हैं, अगर मैं इसे थोड़ा सा जूम आउट करता हूं एंड इसका मैं वीकली चार्ट लेकर आता हूं, ठीक है, तो आप देख सकते हैं इसने एक कप, हैंड, एक head and shoulder type of pattern बनाया था। पैटर्न बनाने के बाद उसका ब्रेकआउट दिया था, फिर इसने रीटेस्ट करा एंड रीटेस्ट करने के बाद एक हैमर टाइप ऑफ सिचुएशन बना रहा है अपने ट्रेंड लाइन पे ही। अब आते हैं दोबारा वीकली डेली चार्ट्स पे, तो डेली चार्ट्स पे हमें पता चल रहा है, ये देख सकते हैं नीचे रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करने के बाद एग्जैक्ट एक रिवर्सल कैंडल देखने को मिली है। अब ये इसकी जो प्रीवियस कैंडल है, जो एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है, इसका 50% के ऊपर जब ये जाएगी, इस पूरी बॉडी का 50% के ऊपर जाएगी तो हमारा बाय इनिशिएट हो जाएगा। Which level is this? 1453 का लेवल। 1453 के ऊपर ये जाएगी तो एक अच्छा खासा बाय सेटअप जनरेट हो सकता है। तो पिरामल एंटरप्राइजेस को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा, डेफिनेटली फायदा मिल सकता है। ठीक है, ये जो मैं स्टॉक्स बताता हूँ वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करेगा। अगर कल मोमेंटम नहीं आती है तो डेफिनेटली पॉसिबल चांसेस है कि परसों तक आ सकती है। नेक्स्ट स्टॉक इज बीएसई।
बीएसई को चेक करते हैं। या बीएसई पे भी एक कप एंड हैंड, एक head and shoulder type of pattern बना था, ठीक है। ये एक वीकली चार्ट के अंदर बना है, तो वहां पर आपको इजीली समझ में आ जाएगा। अगर मैं लेकर चलता हूं आपको देख सकते हैं cup and handle type of formation है एंड उसके ऊपर इसने ब्रेकआउट भी दे दिया है। तो ब्रेकआउट दे सकता है, दे दिया है तो चांसेस आर हाई कि अच्छे टारगेट्स भी दिखा सकता है। अगर डेली चार्ट पे चलते हैं तो डेली चार्ट पे आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, या आप इधर देख सकते हैं कि एक बार ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा एंड दोबारा ऊपर जा चुका है और जो ब्रेकआउट कैंडल थी उसके ऊपर जाके क्लोजिंग भी दे चुका है। तो येस, चांसेस आर हाई कि ये दस बारह रुपये कल इंट्राडे में पॉसिबल दे सकता है। तो इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिएगा, टेलीग्राम पे लेवल्स प्रोवाइड हो जाएंगे। Next stock is Tata Elxsi. Tata Elxsi भी बाय के लिए है। अगर मैं इसका सेटअप आपको दिखाता हूं, देख सकते हैं ये जो ब्लू पर्पल कलर का आपको जोन दिख रहा है, ये वीकली चार्ट्स पे आपको अच्छे से दिखेगा। ये एक मल्टीपल रेजिस्टेंस था, एक लाइफ टाइम हाई था जिसे इसने ब्रेक करा था। ब्रेक करने के बाद रीटेस्ट करा एंड रीटेस्ट करने के बाद ये दोबारा ऊपर गया है, ठीक है। नाउ ये एक cup and handle type of formation भी बना सकता है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग तैयारी कर रहे हैं। देखिए ये एक कप हुआ एंड ये एक हैंडल बना सकता है और अच्छे लेवल से ये रिवर्स कर रहा है, बिकॉज अगर मैं इसका फिबोनाची लेता हूं, देखिए इसका अगर मैं फिबोनाची लेता हूं, यस, एंड इसको मैं थोड़ा ब्लैक कर देता हूं, यस, तो आप देख सकते हैं एग्जैक्ट अपने 50 परसेंट से ये रिट्रेस कर रहा है एंड ऊपर जा रहा है। और एक इंपॉर्टेंट बात अगर मैं आपको और दिखाता हूं इस चीज़ के अंदर, तो आप इस लाइन को ध्यान से देखिएगा। यस, ये लाइन देख रहे हैं, ये पहले इसका रेजिस्टेंस का काम करती थी, नाउ ये सपोर्ट का काम कर रही है एंड यहां से रिवर्स कर रही है। तो चांसेस आर हाई अपने प्रीवियस हाई तक जा सकती है, ठीक है, तो 1700 तक भी जा सकती है। तो अपने वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिए, आपको इसके अंदर भी मल्टीपल ट्रेड्स मिल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक और last stock is Trent. Trent ने अपना ब्रेकआउट दे दिया, क्लोजिंग दे दी है, कल कंफर्मेशन आ जाएगी, मतलब हम लोग कल पे भी एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। देख सकते हैं एक अपर राइजिंग चैनल के अंदर ये भी काम कर रहा है, ठीक है। ये जो ब्लैक कलर के बीच में लाइन देख रहे हैं, इसका काम क्या है, यहां देखिएगा इधर साइड, ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रही थी, ठीक है। उसके बाद फिर रेजिस्टेंस का काम एंड फिर रेजिस्टेंस का काम, यहां पर भी रेजिस्टेंस का काम और ब्रेक करा। एक बात को देखिएगा, ये इसने जब भी, भी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करा है तो एक शार्प रैली देखने को मिली है और अपसाइड में देखने को मिली है। सिमिलर इधर भी हम लोगों को देखने को मिला था, अप मूव आई थी, दोबारा नीचे से ब्रेक करके ऊपर जा रहा है। जब एक ट्रेंड पहले से ही चलता हुआ आ रहा है तो हमें उसे रिस्पेक्ट देनी है, ठीक है। जब तक हम उसे रिस्पेक्ट देंगे और वो उस ट्रेंड को कंटिन्यू करते रहेगा तो हम लोग प्रॉफिट अच्छे से अर्न करते रहेंगे। जिस दिन उसने उस ट्रेंड को नहीं माना और हमें लॉस हुआ, हमें पता चल जाएगा ट्रेंड का रिवर्सल आ चुका है, ठीक है।
या दस ट्रेड हमें अच्छे मिल रहे हो, एक में लॉस में हम अगर रिवर्सल मिल रहा हो तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। अगर ये प्रोबेबली सेवन हंड्रेड एंड ट्वेल्व के ऊपर जाता है तो अच्छे खासे टारगेट्स आ सकते हैं। पोजिशनल अगर आप इसे होल्ड करेंगे फॉर अ स्विंग ट्रेड तो आपको 760, 770 तक के टारगेट्स भी मिल सकते हैं। तो इन सारे स्टॉक्स को आप होल्ड करके रख सकते हैं। निफ्टी देखते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी बता देता हूँ कि कहाँ हमें दिक्कत आ रही है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। आज पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे हम लोगों ने अच्छा अर्न करा था, ठीक है। या ये हमने अपने क्लाइंट्स को तीन चार दिन पहले बत-, दो दिन पहले बताया था सॉरी, कि ये यहाँ पर एक सपोर्ट ले रहा है एंड यहाँ पर उसे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो जब भी सपोर्ट पे आ रहा है हम लोग बाइंग कर रहे हैं, रेजिस्टेंस पे आ रहा है हम लोग सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिएगा ये जो एक पैटर्न बना है, ये पैटर्न इसे कहते हैं हम साइफर पैटर्न। ये साइफर पैटर्न बना है, साइफर पैटर्न का एग्जैक्ट यहाँ से ब-, अ, रिवर्सल आया, यहाँ तक नहीं आया बिकॉज हमें पता था कि यहाँ से रिवर्सल आ रहा है because it's cipher pattern. Second चीज़ अगर आप देखेंगे, मैं एक ट्रेंड लाइन और बनाता हूँ आप लोगों के लिए। यस, ये लाइन बना रहा हूँ, ये देखिए यहाँ रेजिस्टेंस, यहाँ रेजिस्टेंस, एग्जैक्ट इधर सपोर्ट लिया बॉडी का एंड अप मूव। तो यहाँ पर एक कंफर्मेशन भी मिल गई थी कि ये एक सपोर्ट का भी काम कर रहा है। यहाँ पर हम लोगों को कंफर्मेशन मिली, दो कैंडल ने एक अप मूव दी, अपने 50% को क्रॉस करा। देख सकते हैं जैसे आपको नीचे भी शो कर रहा होगा दिसंबर बैच का, यहाँ पर भी अपने जो भी हमारे क्लाइंट्स हैं, जो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वो लोग यहाँ पर अपने स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं अपने ट्रेड सेटअप्स के। प्रॉफिट का यहाँ पर कोई सिस्टम नहीं है कि वो आप हमें अपना प्रॉफिट दिखाओ, आप हमें अपना प्रॉफिट दिखाओ। अपना प्रॉफिट अपने पास रखिए, दूसरों को शो करने की क्या ज़रूरत है, ठीक है, उससे आप लोग बड़े नहीं बन जाएंगे। सो, यहाँ पर हमारा बाय सेटअप जनरेट हुआ, हमारा टारगेट यही था बिकॉज यहाँ पर मल्टीपल रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, अचीव हो गया। अभी भी अगर मैं इसे हटाता हूँ, आप देख सकते हैं एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे इसको ब्रेकआउट नहीं दे रहा है। So what we have to do, ये जब भी इसको ब्रेकआउट देगा विच इज 13,580 को, इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज होगी तो हमारे लिए एक बाय सेटअप जनरेट होगा। अगर ये दोबारा इस लेवल से नीचे आएगा तो हमारे लिए दोबारा एक सेलिंग प्रेशर जनरेट हो सकता है, ठीक है। Same goes with bank Nifty. Bank Nifty के अंदर भी सपोर्ट, सप्लाई और डिमांड जोन के थ्रू हम लोग काम कर रहे हैं। वहां पर भी सिस्टम यही बना हुआ है, आप देख सकते हैं एग्जैक्ट इसी लेवल पे आके एक बाइंग जनरेट होती है, हायर साइड पे आके एक सेल जनरेट होता है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एग्जैक्ट अभी ये थोड़ा सा रेजिस्टेंस के पास खड़ा है, तो यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं है बाय या सेल का। अपर रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो हम लोग बाय करेंगे, मैं नीचे कर देता हूँ इसको, ठीक है। Upper resistance which is 30,800, उसे ब्रेक करेगा तो हमारे लिए बाय जनरेट होगा, और अगर 30,300 को नीचे ब्रेक करता है तो हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे। Then we wait for a trend reversal, वो, वो होगा जिगजैग फॉर्मेशन, ठीक है। यहां पर आप देखिएगा, यहां पर जब तक लोअर हाइज नहीं बनते, ये देखिए एक बार ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद ऊपर गया, फर्स्ट टाइम हाई को ब्रेक नहीं करा, नीचे आया, लो को ब्रेक कर गया।
अब हमें वेट करना था, अगर सेकंड बार ये लो को ब्रेक करता हमारे लिए ट्रेंड रिवर्सल हो जाता, बट इवेंचुअली नहीं हुआ, ऊपर चला गया, तो हमें कंफर्मेशन का वेट करना पड़ा था, ठीक है। तो यही आप लोगों को बताने का है, हर पॉइंट को समझो। आप एक ही सेटअप के अंदर, इस सेटअप के अंदर आप कम से कम पाँच से छह बार प्रॉफिट कमा सकते थे, ठीक है। बहुत ईजी है। कभी भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, मेरे साथ बहुत बार हो चुका है, कभी कभार हो भी जाता है, ये सबके ऊपर होता है, ठीक है। अगर आपको लॉस शो कर रहा है बट आपका सेटअप सही है तो उसे एग्जिट मत करना कभी भी, ठीक है। मैं एक पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, अगर आपका सेटअप ठीक है और अगर आपको लॉस शो कर रहा है, फॉर एग्जांपल मैं इसी पे आपको एक एनालिसिस दिखा देता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा आप लोगों का, एक मिनट का और है, ठीक है। मैंने बोला कि मुझे इस पे बाय करना है, एग्जैक्ट इस लेवल पे बाय करना है, ठीक है। मैं यहाँ पर बाय करना चाहता हूँ because मैंने देखा नीचे आया, एग्जैक्ट सप्लाई जोन तक आया, ऊपर गया, एक रेड ग्रीन कलर की कैंडल भी बन गई है अच्छी सी, तो मेरे लिए कंफर्मेशन हो गया। मैंने यहाँ पर अपना बाय सेटअप जनरेट कर दिया। मेरा टारगेट प्रॉबेबली यहाँ तक होगा क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल रेजिस्टेंस है, वो लाइन भी दिखा देता हूँ अगर आप लोगों को कंफर्मेशन नहीं मिल रही है। ये देख सकते हैं यहाँ पर मल्टीपल एक रेंज है, तो यही मेरा टारगेट हुआ। मेरा स्टॉप लॉस हो जाएगा ये लेवल जो मेरा सप्लाई जोन है। अब क्या हुआ, बहुत लोगों के साथ क्या दिक्कत होती, वो जब ये स्टॉक नीचे आने लगता है ना, स्टॉप लॉस को हिट नहीं करा, अंदर से एक फियर आ जाता है, यार अभी अकाउंट में दस हज़ार का लॉस शो कर रहा है, क्या करूँ यार, एग्जिट कर दूँ, खामा का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, मेरे को बीस हज़ार का लॉस हो जाएगा। तो ये फियर को ना ओवरकम करने की कोशिश करना, ठीक है। अगर ये फियर आपको आता है तो मैं सजेस्ट करूँ कम क्वांटिटीज पे ट्रेड करो, एक बार अच्छे से आपको फियर ओवरकम हो जाएगा तो क्वांटिटीज बढ़ाते रहना, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत लोगों के साथ ऐसा होता कि इस जगह पे छोटा सा ही स्टॉप लॉस बचा था, उस चक्कर में आप लोग जल्दी एग्जिट कर देते हैं ना, आपका टारगेट बढ़ रहा है, ठीक है। तो कम करो ट्रेड, क्वांटिटीज कम करो, बट फियर को ना आउटकम करने की कोशिश करना। हल्के हल्के स्टार्ट करोगे तभी आप लोग मार्केट पे अर्न कर पाओगे। सीखना और फियर ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आपने समझ लिया तो मार्केट पे आपको पैसा कमाने से कोई नहीं रोक सकता। सो गाइज गुड बाय, अगली वीडियो पे कल मिलते हैं, बाय बाय।